पिछले बुल रन में BNB कॉइन ने, बाइनेंस चेन ने और बाइनेंस एक्सचेंज ने डोमिनेट किया पूरे ही cryptocurrency स्पेस को और ये बन गई टॉप यूज्ड एक्सचेंज। अगर आज की डेट में भी आप देखते हैं तो सबसे ज़्यादा वॉल्यूम जो है वो बाइनेंस पे ही है और सबसे बड़ा मार्केट शेयर जो वो एक्सचेंजेस में होल्ड करता है वो बाइनेंस ही करता है। बट इस बुल रन के बाद ये जो फैक्टर है, जो स्टैट्स हैं, ये चेंज होने वाले हैं। मुझे दिख रहा है यहाँ पे कुछ फैक्ट्स ऐसे जो दिखाते हैं कि एक एक्सचेंज बाइनेंस को पीछे छोड़ने वाला है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ इस वीडियो में बाइनेंस बेकार है या कुछ भी, बट हम यहाँ पे ढूंढ रहे हैं अपॉर्चुनिटी एक ऐसे एक्सचेंज में इन्वेस्ट करने की जो बाइनेंस से ज़्यादा सक्सेसफुल होने वाला है आने वाले कुछ सालों में। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा ओवरव्यू दूंगा, बट उससे पहले मैं आपके साथ कुछ स्टैट्स शेयर करना चाहता हूं ताकि आपको समझ आए कि कैसे यहाँ पे बाइनेंस को या BNB को पीछे छोड़ा जा सकता है एक एक्सचेंज के थ्रू। सो यहाँ पे बाइनेंस लॉन्च हुआ था 2017 में, तब से अब तक बाइनेंस की सर्विस काफ़ी अच्छी रही है एंड बाइनेंस ने बहुत सारी, मैं बोलूँगा, इनोवेशन भी करी है cryptocurrency स्पेस में, जिसकी वजह से आप और मेरे जैसे लोग काफ़ी अच्छे तरीके से ट्रेड कर पाए। एक सिक्योरिटी भी अच्छी रही बाइनेंस पे शुरू से ही, ठीक है। BNB चेन लॉन्च हुई सितंबर 2020 में, उसके बाद मोस्ट सक्सेसफुल ब्लॉकचेन बन गई after Ethereum because it was cheap. अगर आप देखेंगे काफ़ी अच्छी लेयर वन ब्लॉकचेन रही, काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स इस पर लॉन्च हुए पिछले बुल रन में। अनकम्पैरेटिवली इथीरियम से अगर आप देखेंगे तो ये चीप भी थी और सिक्योरिटी इथीरियम जैसी ही थी, राइट। सो रीज़न क्या था BNB की सक्सेस का? सबसे बड़ा रीज़न था launch pad and launch pool products, जो कि हमने देखा एक्सी इन्फिनिटी, मैटिक, ऐसे कॉइन जो लॉन्च हुए लॉन्च पूल और लॉन्च पैड पे, वहाँ पे लोगों को थाउजेंड एक्स से फिफ्टीन हंड्रेड एक्स तक का भी रिटर्न मिला काफ़ी सारे कॉइन्स में। सो यहाँ पे जो स्टेकिंग के लिए इंटरेस्ट था BNB का वो काफ़ी ज़्यादा लोगों का, इस वजह से BNB के प्राइस में अच्छी खासी ग्रोथ दिखी। BNB चेन एक अच्छा आ, मैं बोलूँगा रीज़न था BNB के ग्रो होने का। एंड सबसे बड़ा रीज़न जो ये था वो ये था कि बेस्ट यूज़र एक्सपीरियंस था क्रिप्टो इंडस्ट्री के अंदर बाइनेंस एक्सचेंज पे, जो कि अभी भी है। बट यहाँ पे अब चीज़ें थोड़ी सी चेंज हो गई हैं। तो चेंज कैसे हो रही हैं, क्या चीज़ पुश बैक कर सकती है BNB को या बाइनेंस को, आपको समझना पड़ेगा। रेगुलेशंस बहुत ज़्यादा आ गई हैं, ठीक है। एंड रेगुलेशंस जो है ना, एक तरह से मुझे जो लगता है ये एक कॉर्पोरेट, मैं बोलूँगा, स्टेप है बाइनेंस को पीछे करने का। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ब्लैक रॉक जैसे इंस्टीट्यूशनल आ गए हैं cryptocurrency स्पेस में। अभी बिटकॉइन ETF हमने अप्रूव होता देखा, आगे शायद हो सकता है आपको जल्दी ही इथीरियम ETF भी अप्रूव होता दिख जाए। सो इस चीज़ का काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट बाइनेंस पे आने वाला है और एक एक्सचेंज पे आने वाला है जो काफ़ी अच्छा ग्रो कर सकता है, और उसकी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी में मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। सो यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि जो इंस्टीट्यूशनल बायर्स हैं ना, वो बाइनेंस को चूज़ नहीं कर रहे हैं, ठीक है। सो अब आज की वीडियो को हम चालू करेंगे, आपको समझाएंगे कि किस तरीके से ये नया नया एक्सचेंज तो नहीं बोलेंगे, पुराना ही एक्सचेंज है, बट ये कैसे BNB को या बाइनेंस को पीछे छोड़ सकता है। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है अगर आप cryptocurrency स्पेस में हैं, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को करिएगा लाइक, बिकॉज ऐसा कंटेंट आपको cryptocurrency स्पेस में अभी तक कोई भी नहीं दे रहा है। एंड यहाँ पे जो मैं आपको चीज़ें बताऊँगा वो ऑल जितनी भी चीज़ें बताऊंगा वो सारी फैक्ट्स ड्रिवन होंगी, यहाँ पे कोई भी हवा में बात नहीं होगी। तो आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब क्यों करना चाहिए, बिकॉज थोड़े टाइम पहले ही हमने टाओ के ऊपर वीडियो डाली थी और टाओ वहाँ से 108% अप है। ये रही वो वीडियो जो आज से तीन हफ्ते पहले हमने डाली थी टाओ के बारे में। यहाँ पे स्पेशली लिखा हुआ था 99% are missing this coin, because लोगों का ध्यान नहीं था। तो मैं कोशिश करता हूँ ऐसी वीडियोस बनाने की जहाँ पे लोगों का ध्यान ना हो। पूरा आप अगर टाओ के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में जाके आप टाओ के बारे में पूरा समझ सकते हैं कि क्या ग्रोथ रीज़न है, किस तरीके से टाओ, जब मैंने वीडियो डाली थी टू सिक्सटी फोर डॉलर से, आज की डेट में जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो फाइव फोर्टी डॉलर्स पे है। एंड अगर आप चैनल पर नए हैं तो मैंने आपको रीज़न बता दिया कि आप यूट्यूब पे क्यों सब्सक्राइब करें। अगर आप पास की और वीडियोस देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि कैसा है हमारा रिजल्ट और कैसी है हमारी एनालिसिस। और अगर आप TELEGRAM पे नहीं हैं, हमारे TELEGRAM चैनल पे नहीं है तो ज्वाइन कर लीजिए, नीचे दिया गया है आपको डिस्क्रिप्शन में ऑफिशियल लिंक, आपको ज्वाइन ऑफिशियल लिंक से ही करना है दोस्त, बिकॉज यहाँ पे हमने काफ़ी सारे नए कॉइन्स, अपकमिंग कॉइन्स डिस्कस किया आप लोगों के साथ, राइट, जो आने वाले टाइम में जेम्स हो सकते हैं, hundred two thousand x potential रखते हैं, ऐसे जेम्स पे हम काम कर रहे हैं। यहाँ पे हमने आपको सेलेस्टिया की बाइंग दी, राइट, और वहाँ पे सेलेस्टिया था टू पॉइंट फोर डॉलर्स पे, टू पॉइंट फोर डॉलर्स से सेलेस्टिया चले गया ट्वेंटी डॉलर्स पे। और इसके अलावा भी बहुत सारे नए कॉइन्स पे हमने बाइंग दी, जैसे कि जाई, जैसे कि ऑल्ट लेयर, एंड बहुत सारे कॉइन्स थे, मतलब मेरे को भी अब लिस्ट में बना के बैठा नहीं हूँ, बट आप जाके रिजल्ट देख सकते हो TELEGRAM में, ऑफिशियल लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। और अब यहाँ पे मैंने प्रॉमिस किया अपनी कम्युनिटी को कि जो नया कॉइन आ रहा है BINANCE पे पिक्सेल, उसकी जो बाइंग स्ट्रैटेजी है, उसमें जो रिस्क इन्वॉल्व है वो सारा आपके साथ मैं डिस्कस करूँगा on the day of launch, जो कि आ रहा है उन्नीस और फरवरी को। तो आप अगर ट्रेड करना चाहते हैं नए कॉइन्स हमारे साथ तो जाके ज्वाइन कर सकते हैं TELEGRAM, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। सो यहाँ पे TWITTER पे आज मैंने सुबह पोस्ट किया एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने आपको प्रॉमिस करी थी, डिसेंट्रलाइज साइंस को हमने डिस्कस किया था पिछले अपने कुछ वीडियोस में और आपको बताया था ये काफ़ी अंडर वैल्यूड एक सेक्टर है। तो इसमें एक कॉइन को मैंने पूरा एक्सप्लेन यहाँ पे किया है, साथ ही साथ आपको लेवल भी बताया है, ब्रेकआउट लेवल। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो डिसेंट्रलाइज कॉइन्स के बारे में जानने को तो TWITTER पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो, ऑफिशियल लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। और ये ट्वीट आपके काफ़ी काम आएगा, ऐसी ही एनालिसिस काफ़ी सारे कॉइन्स के बारे में मैं आने वाले टाइम में TWITTER पे देने वाला हूँ, तो TWITTER पे फॉलो कर लेना। TWITTER पे मैंने आपको थोड़े टाइम पहले एक वार्निंग भी दी थी, अभी जब सोलाना में डाउन टाइम आया था मैंने बोला था कि ये जो आउटेज है इसको शॉर्ट मत करना, और वहाँ से सोलाना एक सौ दस डॉलर पहुँच चुका है। तो अगर आपने ये न्यूज़ देख के शॉर्ट किया होता तो भाई आपको काफ़ी दिक्कत आ जाती। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चार्ट आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ, यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि 2023 में या फिर हम बोले इस बुल रन में, अब लोग बोलते हैं बुल रन कब आएगा, बुल रन चल रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे पास्ट ईयर में बिटकॉइन जो है वो तीन बार गिरा और तीनों बार ना 22% के कम से रिट्रेस हो गया। तो यहाँ पे हमने पहले ही ये बात बता दी थी, जब चालीस हज़ार डॉलर पे था बीटीसी और थर्टी एट थाउजेंड नहीं भी गया था, तब भी हमने बताया था आपको कि यहाँ पे हो सकता है चांस है कि ये जो डंप हो थर्टी एट से रिट्रेस हो जाए एंड बीटीसी जो है वो थर्टी एट से रिट्रेस हो गया। तो इस तरीके की काम की सारी बातें मैं आपसे TWITTER पे करता रहता हूँ, क्योंकि ये यूट्यूब पर डालना ईजी नहीं है। तो TWITTER पे अकाउंट बनाओ, नीचे ऑफिशियल लिंक है, वहाँ से फॉलो कर सकते हो दोस्तों। यहाँ पे बात करें अगर ब्लैक रॉक की, तो ब्लैक रॉक के बारे में अगर आपको नहीं पता तो थोड़ी सी रिसर्च आप ब्लैक रॉक के बारे में करिए। और यहाँ पे मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ब्लैक रॉक का वॉलेट, जहाँ पे 82,000 बिटकॉइन ब्लैक रॉक खरीद चुका है। जिस स्पीड से ये खरीद रहे हैं बिटकॉइन को आप देखेंगे अगर, सो यहाँ पे मैं बोलूँगा कि इनका जो होल्डिंग है वो सबसे ज़्यादा बनने वाला है obviously that is very obvious कि इस बुल रन में जो टॉप वॉलेट बन जाएगा वो ब्लैक रॉक का बन जाएगा। एंड ब्लैक रॉक के अलावा भी बहुत सारी कंपनीज हैं जो बिटकॉइन ईटीएफ इशू कर रही हैं एंड वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा बाइंग हो रही है, इंस्टीट्यूशनल बाइंग हो रही है। तो ये लोग सब कहाँ से बाई कर रहे हैं? ये लोग सब बाई कर रहे हैं कॉइन बेस से। सो कॉइन बेस को देखा जाए तो रेगुलेटरी टर्म्स में ना बी एन मतलब बाइनेंस जितनी प्रॉब्लम नहीं है। और कॉइन बेस में आप देख सकते हो अलग से एक सेक्शन भी है इंस्टीट्यूशंस के लिए। तो यहाँ पे कॉइन बेस में अच्छा खासा इंटरेस्ट है, मैं बोलूँगा काफ़ी सारे लोगों का एंड बड़े बड़े लोगों का। तो कॉइन बेस का सक्सेस रेशियो पक्का होने वाला है। एक यही रीज़न है मुझे जो लगता है कि कॉइन बेस काफ़ी सक्सेसफुल होगा। एंड ऑब्वियसली अगर ब्लैक रॉक यूज़ कर रहा है ना कॉइन बेस को, तो अब रेगुलेटरी कोई इशू तो आएगा ही नहीं इनको भाई, वो तो आप समझ जाओ। देखो पावरफुल लोग जो होते हैं ना उनके साथ कोई दिक्कत नहीं आती है। अब यहाँ पे आप देखोगे तो एक और रीज़न जो मुझे अच्छा लगता है, इनका जो पोर्टफोलियो है जहाँ पे कॉइन बेस वेंचर्स जो है एक फंडिंग वीसी है जो, सो इनका जो पोर्टफोलियो वो काफ़ी सक्सेसफुल पोर्टफोलियो रहा है पास्ट में। मैटिक में इनमें इन्वेस्ट किया था, यूनिस्वैप में किया था, इम्यूटेबल एक्स में किया था, सेलेस्टिया जो भी एक नया कॉइन है जिसमें काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से पंप हमें दिखा, ऑप्टिमिज्म मतलब ऑलमोस्ट सारे जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं वहाँ पे कॉइन बेस वेंचर्स का पैसा लगा होता है। अब मैं यहाँ पे इतना कॉन्फिडेंट कैसे हूँ कि ब्लैक रॉक इनको सपोर्ट करने वाला है? तो अगर आप एक चीज़ देखोगे, ठीक है, हम देखते हैं कॉइन बेस का फंडिंग राउंड कि फंडिंग राउंड में कॉइन बेस में किसने किसने पैसा लगाया, ठीक है। सो यहाँ पे आप देखोगे काफ़ी सारे नाम आपको दिखेंगे एंड यहाँ पे आपको नाम दिख जाएगा सर्कल का भी, ठीक है। सर्कल का नाम यहाँ पे नहीं दिख रहा है बट सर्कल भी इन्वॉल्व है कॉइन बेस की फंडिंग में। एंड सर्कल में पैसा किसका लगा हुआ है? सर्कल में पैसा लगा हुआ है ब्लैक रॉक का। सो इस चीज़ को हमें ध्यान में रखना है, जहाँ पे इतने बड़े बड़े लोग इन्वॉल्व है तो यहाँ पे चांसेस बहुत अच्छे हैं ग्रोथ होने के कॉइन बेस के। और देखो इंस्टीट्यूशनल बाइंग जो है ना उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। ये जो बुल रन आ रहा है अगला या आने वाले टाइम में जो इंडस्ट्री में चेंज आपको देखने को मिलेगा, टोटली वो इंस्टीट्यूशन बेस्ड होगा और ये लोग रन करेंगे इस मार्केट को अच्छी तरीके से। और बहुत ज़बरदस्त तरीके से बाइंग भी हुई है बिटकॉइन की इस डिप पे जो कि इंस्टीट्यूशन ने करी है। और यहाँ पे आप ब्लैक रॉक का जो वॉलेट है ये चेक कर सकते हो अरकम पे जाके और देख सकते हो कि किस हिसाब से बाइंग कर रहे हैं, तो आपको काफ़ी अच्छा आइडिया लगेगा। अब इसके ऊपर पास में एक वीडियो मैंने बनाई थी कॉइन बेस पर, तो मैं आज वीडियो बना रहा हूँ। अब कॉइन बेस का कोई कॉइन तो है नहीं, किस तरीके से आप इन्वेस्ट कर सकते हो बता देता हूँ। पहले हम बात करेंगे आई बिट की। तो आई बिट के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई थी which is BlackRock's bitcoin E T F। वहाँ पे काफ़ी सारे लोगों को एक कन्फ्यूजन थी। मैंने आपको अगर आप देखोगे तो एक मैंने आपको बाइंग स्ट्रैटेजी भी बताई थी, ब्रेकआउट वाली, ब्रेकआउट वो हो चुका है। एंड बॉटम से आई बिट जो है अगर आप देखोगे तो लगभग लगभग 25% प्लस है, which is big in stock market, ठीक है। और ये जो चीज़ है ना दोस्त, ये जो चीज़ है ये सेम टू सेम बिटकॉइन के रिटर्न को फॉलो कर रही है। और आने वाले टाइम में मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि आप हो सकता है ट्रेड इतना अच्छे से नहीं कर पाओ बिटकॉइन को, पर ब्लैक रॉक ज़रूर कर लेगा। सो मैंने यहाँ पे समझाया था कि अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप यहाँ पे, या आप रिस्क मैनेज करके चलना चाहते हो तो आई शेयर बिटकॉइन ट्रस्ट का जो ई टी एफ है जिसका सिंबल है I B T C, I bit basically, वो भी आप खरीद सकते हो। इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो है चैनल पे, वो आप जाके देख सकते हो। मैंने एक्सप्लेन किया था कि इसमें टैक्सेशन का क्या सीन होता है और आपको तो थर्टी परसेंट नहीं भरना पड़ेगा, टी डी एस नहीं भरना पड़ेगा। This is all legal, right. So ऐसा ही एक स्टॉक है कॉइन बेस का जिसका नाम है कॉइन। सो यहाँ पे कॉइन में काफ़ी इंटरेस्टिंग एक चीज़ दिखती है, ठीक है। ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करेंगे और सीधे सीधे देखेंगे कॉइन को। सो यहाँ पे अगर आप कॉइन देखोगे तो ये एक फॉलिंग वेज था, ये एक काफ़ी बड़ी रेंज थी जिसको कॉइन ने यहाँ ब्रेकआउट किया। रेंज ब्रेकआउट पे हम बहुत ज़्यादा ध्यान रखते हैं, राइट। ये ब्रेकआउट मिला, रेंज का टेस्ट भी हो गया। इस वीक जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो रेंज का टेस्ट हो चुका है। Right now Coinbase is currently trading on one forty one dollars जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और आने वाले टाइम में आपको ईजिली कॉइन बेस जो है जब जाएगा, ऑब्वियसली हम वीडियो के साथ आपको दिखाएंगे कि हमने डिस्कस किया था। एंड यहाँ पे स्नाइपर भी इंडिकेशन देता है कि यहाँ पे कॉइन बेस का जो स्टॉक है वो काफ़ी ज़्यादा पंप होने वाला है दोस्त। तो क्यों, कैसे पंप होने वाला, मैं आपको स्नाइपर की एक चीज़ दिखाता हूँ। जो टाउ का ब्रेकआउट था वो भी मैंने स्नाइपर से ही दिया था। And this is a custom indicator जो हमने बना रखा है अपने सब्सक्राइबर्स के लिए, और जल्दी ही इसको हम पब्लिक करेंगे। अभी ये पब्लिक नहीं है, अभी ये प्राइवेट सर्कल में हमारे चल रहा है। सो यहाँ पे आपने देखा था एक सिनेरियो, वो सिनेरियो क्या था कि यहाँ पे आप तीन लाइन देख रहे हैं, राइट। ये ग्रीन लाइन ने क्रॉस कर दिया था वाइट लाइन को, रेड लाइन ऊपर थी, एंड यहाँ पे था हमारा गन पाउडर जो कि बुलिश था। अब यहाँ पे गन पाउडर दोबारा बुलिश हो गया और यहाँ पे क्रॉस आने वाला है, ठीक है। सो लास्ट टाइम जब क्रॉस आया था, ये मैंने आपको बताया है analysis one day time frame में। सो लास्ट टाइम जब क्रॉस आया था आप देख सकते हो किस तरीके का मूव कॉइन बेस में हमें देखने को मिला था। ये लास्ट टाइम क्रॉस कब आया था? एक नवंबर 2023 को, ठीक है, पिछले साल। और ये जो मूव था ये 147% का था। तो इतना बड़ा मूव तो मैं आपको नहीं बोलूँगा, बट यहाँ पे श्योर शॉट एक मूव आने वाला है जो कि अगर करंट प्राइस पे आप बाइंग कर रहे हो 141, ऑब्वियसली देखो ये स्टॉक मार्केट है तो क्रिप्टो की तरह तो डंप ही नहीं होती, तो 52% का मूव अच्छा खासा होता है स्टॉक मार्केट में आने वाला है। एंड जब ये लेवल टूटेगा टू वन एट डॉलर्स का, सो यहाँ पे कॉइन जो है नए ऑल टाइम हाइस पे इस बुल रन में आपको जाता दिखेगा ही दिखेगा, क्योंकि जो फंडामेंटल फैक्टर्स है ना वो फेवर में है कॉइन के। तो ये तो बात हो गई स्टॉक की। अब इसको आपको खरीदना कैसे है, अगर आप इंडिया से हो बेसिकली तो आप I N D money app download कर सकते हो और उसके थ्रू आप यूएस स्टॉक्स कोई भी स्टॉक खरीद सकते हो बेसिकली, राइट। अगर आपका I N D money पे अकाउंट है तो वेल एंड गुड, वरना नीचे ऑफिशियल लिंक मैंने दे रखा है, उससे आप अकाउंट बना सकते हो। यहाँ पे आप इंडियन स्टॉक्स को, यूएस स्टॉक्स को, बिटकॉइन ईटीएफ को, सब चीज़ों को ट्रेड कर सकते हो। सो यहाँ पे आप देखोगे तो आई बिट का यहाँ पे बिटकॉइन शेयर जो I share bitcoin trust ETF है, ये जो ब्लैक रॉक का है, वो भी आप ट्रेड कर सकते हो। बट कॉइन पे आपको अच्छा खासा ध्यान देना चाहिए। You are basically investing in crypto through stock market. और कॉइन का जो, यानी कि कॉइन बेस का जो अर्निंग है ना, वो बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है इस बुल रन में। वो दिख रहा है हमें जिस हिसाब से इंस्टीट्यूशनल बायर्स बाइंग कर रहे हैं। हमारे इंडिकेटर ने भी यहाँ पे सेटअप दे दिया है बाइंग का, तो इसलिए मैंने आपके साथ ये वीडियो आज शेयर करी। प्रॉमिस मैंने बहुत दिन से करा हुआ था, but I was waiting for this breakout which has been done. So यहाँ पे मिनिमम टारगेट 50 परसेंट का and if we cross this level 216 तो यहाँ पे काफ़ी ज़बरदस्त पंप आपको 371 डॉलर्स तक भी देखने को मिल सकता है। अगले दो साल कॉइन बेस के लिए बुलिश रहने वाले हैं। एंड ये तो हो गई स्टॉक में इन्वेस्ट करने की बात। अगर आप ये नहीं करना चाहते हो सो यहाँ पे कॉइन बेस ने अभी रिसेंटली एक लेयर टू ब्लॉकचेन भी लॉन्च करी है जिसका नाम है बेस, जहाँ पे टीवीएल जो है टोटल वैल्यू लॉक्ड वो काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो हो रही है। अब टोटल वैल्यू लॉक्ड को समझने की कोशिश करो। Total value locked is total amount of money या टोटल अमाउंट ऑफ ईथर हम बोलते हैं, ईथर में हो रही होगी यहाँ पे स्टेकिंग, राइट। सो यहाँ पे दिखता है कि इंटरेस्ट कितना है। अगर टीवीएल बढ़ रहा है तो ये लोग इसको स्टेक कर रहे हैं, इसकी ब्लॉकचेन पे स्टेक कर रहे हैं, बुलिश है। अब यहाँ पे ऐसा स्पेकुलेशन है कि इनका एयर ड्रॉप आएगा, I don't know आएगा कि नहीं आएगा, बट यहाँ पे अगर आप स्टैट्स देखते हो सो यहाँ पे डिसेंट अर्निंग्स और डिसेंट वॉल्यूम बेस पे जनरेट हो रही है। रेवेन्यू इनका अभी इतना नहीं है जितना बाकी ब्लॉकचेन्स का है, बट आने वाले टाइम में ऐसा स्पेकुलेशन है कि बेस का एयर ड्रॉप आ सकता है। बेस का एयर ड्रॉप कैसे मिलेगा आपको? बेस के इकोसिस्टम के साथ इंटरेक्ट करके। देखो एयर ड्रॉप के लिए अगर आप लेना चाहते हो डेटा, सो काफ़ी सारे बढ़िया बढ़िया यूट्यूबर्स हैं जो सिर्फ और सिर्फ एयर ड्रॉप के ऊपर वीडियो बनाते हैं। तो थोड़ी रिसर्च करो बेस के बारे में if you want to do it, but मैं यहाँ पे कॉइन बेस में इन्वेस्ट करने वाला हूँ, ठीक है। एंड मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे ये काफ़ी अच्छा स्टेप रहेगा। I know ये बाकी क्रिप्टोज की तरह तो आपको फ़ायदा नहीं दे सकता, but this is surely the next B N B chain, या तो फिर हम बोलेंगे बी एन बी एक्सचेंज। और रीज़न मैंने आपको सारा बता दिया है, जिस हिसाब से ब्लैक रॉक बाइंग कर रहा है, सो यहाँ से जो फीस जनरेट होती है वो फ़ायदा काफ़ी देने वाली है कॉइन बेस को। एंड आगे जाके इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट कॉइन बेस के लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। एंड जब ब्लैक रॉक यूज़ कर रहा है कॉइन बेस को, तो आने वाले टाइम में जो इंस्टीट्यूशनल ऐप्स आएंगी आएंगी पक्की बात है, उसको कोई रोक नहीं सकता, वो भी हो सकता है बेस की ब्लॉकचेन पे आए, बिकॉज ये रेगुलेटेड है। So this is how it is. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, रीज़न समझ आया होगा कि ये जो बुलरन है, ठीक है, बी एन बी बहुत अच्छा है, बाइनेंस बहुत अच्छा है, बट यहाँ पे कॉइन बेस टेक ओवर करने वाला है। सो, अगर आपको मेरी रिसर्च अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब। INDMONEY पे जाके आप खरीद सकते हैं कॉइन का स्टॉक। अगर आपको थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन है कि यहाँ पे टैक्स कितना लगेगा, ये क्या होगा, वो क्या होगा, तो भाई एक बार अपने सीए से भी कंसर्न कर सकते हो। और एक वीडियो पूरी रिसर्च के साथ मैंने पास में डाली हुई है, वो भी आप देख सकते हो। वीडियो लाइक करना मत भूलेगा। मंडे को मिलेंगे ज़बरदस्त वीडियोस के साथ। संडे को हमारी वीडियो नहीं आती है, बट Twitter पे अगर आप फॉलो करोगे तो Twitter पे आपको काफ़ी सारी एनालिसिस संडे को मिलने वाली है। मिलते हैं दोबारा, see you again, take care.